इंडिया में बेहतरीन प्रीमियम बाइकें कौन कौन सी हैं? वैसे तो महंगी हैं और दस Lakh के बजट में आ जाती हैं ये प्रीमियम बाइकें। तो जानते हैं वो कौन कौन सी बाइकें हमारी लिस्ट में। Top List provider, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नई नई वीडियो देखने के लिए। B M W G three ten G S, ये bike B S six compliant three thirteen C C fuel injected liquid coolant single cylinder engine के साथ मिलती है, जो कि थर्टी फोर पी एस की पावर जनरेट करती है। और बाइक के कुछ फीचर्स हैं जैसे इसमें L E D lights, all round ride by wire throttle, slipper clutch and adjustable brake और क्लच लीवर्स मिलता है। बाइक की कीमत है दो लाख पिचासी हज़ार रुपये की। फिर एक K T M three ninety Adventure, इस बाइक में B S six compliant three seventy three C C का लिक्विड कूलेंट इंजन मिलता है, जिसकी पावर है forty three point five P S की। और बाइक के अगर कुछ फीचर्स की बात करें तो इसमें second L E D lightning system, upright ergonomics with an adjustable windshield, full colour T F T screen और ट्वेल्व we charging port मिलता है। बाइक की कीमत तीन लाख चार हज़ार रुपये की। फिर ये हार्ली कंपनी की Harley Davidson Street seven fifty, इस बाइक में seven forty nine C C का Revolution X V twin liquid coolant B S six engine मिलता है, जिसकी पावर है फोर्टी सेवन पी एस की। और अगर बाइक के कुछ फीचर्स की बात करें, इसमें semi digital info cluster, trip meter, distance to empty indicator, gear position indicator, tachometer और बाइक की कीमत चार लाख उनहत्तर हज़ार रुपये की। फिर एक कावासाकी Vulcan S, इस बाइक में आपको six forty nine C C का liquid coolant four stroke parallel twin engine मिलता है, जिसकी पावर है सिक्सटी वन पी एस की। और बाइक में double disc, tubeless tyre, dual channel A B S brake मिलते हैं। ये तो सभी बाइकों में मिलते हैं। और बाइक की कीमत पाँच लाख उनासी हज़ार रुपये की। फिर एक Kawasaki Z six fifty, Z six fifty में आपको six forty nine C C का parallel twin liquid coolant engine मिलता है, जिसकी पावर सिक्सटी एट पी एस की है। और अगर बाइक की कुछ फीचर्स की बात करें, इसमें four point three inch T F T instrument cluster with smartphone connectivity और सत्रह इंची के व्हील्स मिलते हैं। और बाइक की कीमत पाँच लाख चौरानवे हज़ार रुपये की। फिर ये Harley Davidson Street Rod, Street Rod में आपको सेवन फिफ्टी सी सी का we twin petrol engine मिलता है, जिसकी पावर फोर्टी फाइव से लेकर फिफ्टी पी एस तक की है। और बाइक में double disc brake, tubeless tyre और बाइक की कीमत पाँच लाख निन्यानवे हज़ार रुपये की।
फिर एक कावासाकी निंजा सिक्स फिफ्टी, इस बाइक में आपको सिक्स फोर्टी नाइन सीसी का liquid coolant parallel motor engine मिलता है, जिसकी पावर है सिक्सटी एट पी एस की। और बाइक में कुछ फीचर्स हैं फोर पॉइंट थ्री इंच की display, twin L E D headlamps and a colour. और बाइक की कीमत छः लाख चौबीस हज़ार रुपये की। फिर एक Kawasaki Z nine zero zero, इसमें आपको नाइन फोर्टी एट सीसी का इनलाइन फोर सिलेंडर इंजन मिलता है, यानी गाड़ियों वाला इंजन, बड़ा सा फोर सिलेंडर। और पावर है इस इंजन की one twenty five P S की। और बाइक की अगर कुछ फीचर्स की बात करें, इसमें T F T instrument console with smartphone connectivity, four riding modes, three level traction control और टू पावर मोड्स। और बाइक की कीमत सात लाख निन्यानवे हज़ार रुपये की। फिर है Triumph Street Triple. Street Triple में आपको सेवन सिक्सटी फाइव सीसी का inline three cylinder B S six engine मिलता है, जिसकी पावर है one twenty three P S की। और बाइक के अगर कुछ फीचर्स की बात करें, इसमें थ्री लेवल राइडिंग मोड्स और traction control, standard B I directional, quick shifter with assist and slipper clutch. और बाइक की कीमत आठ लाख चौरासी हज़ार रुपये से लेकर ग्यारह लाख तैंतीस हज़ार रुपये तक की। फिर आई लास्ट बाइक जो कि इस लिस्ट में सबसे महंगी है, ट्रायम्फ कंपनी की है, Bonneville T hundred. Bonneville T hundred में आपको नाइन हंड्रेड सीसी का पैरेलल ट्विन मोटर इंजन मिलता है, जिसकी पावर है फिफ्टी फाइव पी एस की। और बाइक में काफ़ी फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि इसमें P O shooter, exhaust pipe, double disc, tubeless tyre, dual channel A B S brake. और बाइक की कीमत आठ लाख सतासी हज़ार रुपये की। तो ये मैंने आपको वे बाइकें बताई जो प्रीमियम बाइकें हैं इंडिया में। आपको इनमें से सबसे बेहतरीन बाइक कौन सी लगी या आप इनमें से कौन सी बाइक लेना चाहेंगे?